तो अब बात कर लेते हैं thar desert के अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार की। क्या इसके अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार हैं? तो थार के रेगिस्तान का जो अक्षांश और देशांतरीय विस्तार है, पहले मैं बात कर रहा हूं देशांतर की, लॉन्गिट्यूड्स की। तो Rajasthan में थार का डेजर्ट बिल्कुल Rajasthan की पश्चिमी सीमा के अंतिम बिंदु से शुरू हो जाता है और Rajasthan का जो वेस्टर्न एंडिंग पॉइंट है, अर्थात जो अंतिम पश्चिमी बिंदु है, वो है जैसलमेर का ये पॉइंट, जिसको बोलते हैं कटरा गांव। ये है कटरा, कटरा गांव है जो जैसलमेर में आता है। और ये जो लॉन्गिट्यूड या देशांतर है वो है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट। अब यहां से होते हुए मरुस्थल की अगर हम बात करें थार के डेजर्ट की, तो वो यहां तक आता है, लगभग लगभग एक रफली लाइन में खींच रहा हूं हम्म लेकिन इसका जो देशांतर है वो एग्जैक्ट बता रहा हूं। इसका जो देशांतर है वो है छिहत्तर डिग्री और पैंतालीस मिनट। यानी थार के मरुस्थल का जो देशांतरीय विस्तार है वो है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से और छिहत्तर डिग्री पैंतालीस मिनट। अगर इन दोनों का हम डिफरेंस देखें तो कई बार हमसे क्या डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है कि थार का जो डेजर्ट है वो कितने देशांतर के मध्य फैला हुआ है, तो इनका डिफरेंस आप ले सकते हैं। 76 डिग्री 45 मिनट में से हमको ये माइनस करना है 69 डिग्री एंड 30 मिनट, तो 45 में से 30 गए तो 15 मिनट तो ये बचे। इसके अलावा यहां अगर इसको माइनस करें तो 7 डिग्री ये बचे, यानी कि थार के डेजर्ट का जो देशांतरीय विस्तार है वो है 7 डिग्री 15 मिनट, या तो यूं बोल लो या इसको आप बोल सकते हैं उनहत्तर डिग्री 30 मिनट से छिहत्तर डिग्री 45 मिनट। और किस साइड में? पूर्वी देशांतर। अभी मैं इसकी बात करूंगा, हालांकि Latitude और Longitude से रिलेटेड मैं एक वीडियो पहले अपलोड कर चुका हूं, इसलिए ज्यादा डीप से तो नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर भी एक ओवरव्यू आपको दे दूंगा ताकि ये अक्षांश और देशांतर आपको अच्छे से समझ में आ जाए। वैसे वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाना, वहां पर आपको Latitude और Longitude के नाम से वो वीडियो मिल जाएगा। तो ये तो हो गया इसका देशांतर विस्तार। अब हम बात करते हैं इसके अक्षांशीय विस्तार की। तो देखो अक्षांशीय विस्तार जो है वो लगभग यहां से जालोर में इस जगह से ये एक रफली लाइन, लाइन एग्जैक्ट नहीं है, रफली है, लेकिन इसका जो अक्षांश है वो है 25 डिग्री नॉर्थ, उत्तरी अर्धांश से, और यहां श्री गंगानगर का ये जो अंतिम बिंदु आता है इसको बोलते हैं कोणा गांव। कोणा गांव ये Rajasthan का अंतिम उत्तरी बिंदु है, यहां तक है, और ये है 30 डिग्री और 12 मिनट। यहां अगर इन दोनों का डिफरेंस हम देखें, 25 डिग्री का और 30 डिग्री का दोनों का डिफरेंस देखें, तो इसको हम यूं भी बोल सकते हैं कि राजस्थान का जो अक्षांशीय विस्तार है, सीधे घटा देता हूं मैं इसको माइनस करने के लिए, वैसे लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये हो गया आपका 5 डिग्री और 12 मिनट। अब एक ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूं कि अक्षांश और देशांतर क्या है। देखो ये हमारी ग्लोब है और ग्लोब पर हमने कुछ इस तरीके की इमेजिनरी लाइंस खींची हुई होती हैं, इनको काल्पनिक रेखाएं बोलते हैं। पृथ्वी पर वास्तव में इस तरह की कोई रेखाएं नहीं होती है, लेकिन पृथ्वी पर किसी भी स्थान विशेष की जानकारी निकालने के लिए, प्रॉपर एक पॉइंट का एड्रेस निकालने के लिए और समय के निर्धारण के लिए हमने ये इस तरह की काल्पनिक रेखाएं खींची हुई हैं, जिनको हम देशांतर रेखाएं और अक्षांश रेखाएं बोलते हैं। देशांतर रेखाएं जो आपको ये ऊपर से नीचे की ओर जो रेखाएं खींची हुई दिख रही हैं, ये इस तरीके से, इनको हम बोलते हैं देशांतर रेखाएं। और जो रेखाएं आपको ये इस तरीके से यूं खींची हुई दिख रही हैं, अर्थात वेस्ट से और ईस्ट की ओर, इनको हम बोलते हैं अक्षांश रेखाएं। और जो नॉर्थ से, नॉर्थ अर्थात उत्तर से और साउथ की तरफ अर्थात दक्षिण की तरफ ऊपर से नीचे जो रेखाएं हैं वो देशांतर रेखाएं, और पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व जो रेखाएं हैं वो आपकी रेखाएं हो गई अक्षांश रेखाएं। अब थोड़ी सी मैं बात कर लेता हूं इसके संबंध में, और जैसे मैं मैप लेता हूं पृथ्वी का, एक जनरल ओवरव्यू दे रहा हूं आपको, पूरा डीप से नहीं जाऊंगा इस विषय पर। हमने पृथ्वी के यहां से बीचों बीच से एक लाइन खींची, ये लाइन हो गई, और इसको हमने कहा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, जीरो डिग्री इक्वेटर इसको हम बोलते हैं, या भूमध्य रेखा इसको बोलते हैं। ये रेखा क्या करती है, पृथ्वी को दो बराबर बराबर हिस्सों में तोड़ती है। एक ऊपर वाला हिस्सा हो गया जिसको हम बोलते हैं उत्तरी अर्धांश, ये नॉर्थ का हो गया या उत्तर का हो गया, उत्तरी अर्धांश यानी आधा अंश, उत्तर का आधा हिस्सा, और फिर नीचे वाला जो हिस्सा हो गया वो आपका हो गया दक्षिणी अर्धांश। तो इस भूमध्य रेखा ने पृथ्वी को उत्तर और दक्षिण के दो बराबर बराबर हिस्सों में तोड़ा। इसी तरीके से एक यहां से एक सेंटर रेखा ऊपर से नीचे की तरफ मैं खींच देता हूं, जिसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री देशांतर रेखा। और ये जीरो डिग्री देशांतर रेखा क्या करती है, पृथ्वी को वही बराबर बराबर दो भागों में तोड़ती है। एक इधर का हिस्सा हो गया जो ईस्टर्न पार्ट हो गया अर्थात पूर्वी भाग, और एक इधर का हिस्सा हो गया जो वेस्टर्न पार्ट हो गया, पश्चिमी भाग। तो भारत की अगर हम स्थिति देखें तो देखो भारत यहां इस जगह आ रहा है, तो अक्षांश रेखा के तो उत्तर की ओर आ रहा है, इसलिए भारत में जो भी अक्षांशीय रेखाएं हैं वो नॉर्थ पार्ट की ओर हैं, इसीलिए हम उसको बोलते हैं इतने डिग्री उत्तरी अर्धांश या इतने डिग्री उत्तरी अर्धांश, जैसे मैं अभी बात करूंगा।
कि भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है, तो भारत में अक्षांश की रेखा यहां से स्टार्ट होती है, एक इस जगह से, ये भारत का एंडिंग पॉइंट है, मैं रफली लाइन खींच रहा हूं, ये ये और ये जो रेखा है ये है 8 डिग्री और 4 मिनट की। कितनी? 8 डिग्री और 4 मिनट। और इसी तरीके से जब आप और ऊपर की ओर आएंगे तो एक रेखा भारत की यहां से जाती है, लगभग एक रफली आइडिया है। और ये वाली जो रेखा है, अक्षांश जो है वो मैं पूरा एग्जैक्ट बता रहा हूं, लेकिन लाइन जो है वो मैं रफली खींच रहा हूं। और ये वाली जो रेखा है वो है 37 डिग्री और 6 मिनट। यानी भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो है 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अर्धांश से, क्योंकि हम उत्तर की ओर है, हमारा देश उत्तर की ओर है, इस हिस्से में है, ऊपर वाले में। तो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अर्धांश से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अर्धांश। और इसी तरीके से जब हम देशांतर की बात करते हैं तो यहां पर ये वाली देशांतर रेखा है जहां से भारत की लगभग शुरुआत होती है और भारत जो है वो यहां तक जाता है, इस जगह तक। तो देशांतर की अगर मैं बात करूं तो भारत का जो देशांतरी विस्तार है वो है अड़सठ डिग्री अड़सठ डिग्री और सात मिनट से सतानवे डिग्री और 25 मिनट। तो ये भारत का देशांतरीय विस्तार हो गया। और किस साइड में है भारत? यहां पर इधर ये पूर्व दिशा में है, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। क्लियर है? अब यहीं पर अगर हम Rajasthan की बात करें तो देखो Rajasthan भी तो भारत में ही है ना, तो Rajasthan भी यहीं कहीं आता है इस जगह, ये यहां इस जगह। तो अक्षांश में तो Rajasthan कहां आएगा? उत्तर की ओर, और देशांतर में कहां आएगा? पूर्व की ओर। तो इसी तरीके से अब हम Rajasthan की अगर हम बात करें तो देखो Rajasthan का अक्षांश और देशांतरीय विस्तार, ये यहां से Rajasthan का अक्षांश स्टार्ट होता है और यहां तक जाता है। ये जो अक्षांश स्टार्ट हुआ यहां पर, तो ये बांसवाड़ा जिले का एक गांव आता है, Rajasthan का अंतिम दक्षिणी बिंदु, जिस गांव का नाम है बोरकुंड। बोरकुंड। तो यहां से होते हुए एक लाइन गुजरती है जो 23 डिग्री और 3 मिनट से शुरू होती है, 23 डिग्री और 3 मिनट से, और कहां तक जाती है? श्री गंगानगर का एक गांव है कोणा गांव, यहां तक जाती है। और यह है 30 डिग्री 12 मिनट। तो Rajasthan का अक्षांशीय विस्तार हो गया 23 डिग्री 3 मिनट उत्तरी अर्धांश से 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अर्धांश। अब यहां पर कई बार आरपीएससी या अधीनस्थ बोर्ड ये डिग्रीज देने की बजाय इनका डिफरेंस भी दे देता है। जैसे एक पटवार की एग्जाम थी 2007 या 8 में, उस समय इन डिग्रीज को सीधे देने की बजाय इनका डिफरेंस दे दिया था। तो आप ये भी ध्यान रखो कि इन दोनों का अगर हम डिफरेंस देखें, 30 डिग्री और 12 मिनट, और इसमें से मैं घटा रहा हूं 23 डिग्री और 3 मिनट। तो 12 मिनट में से 3 मिनट घटाए तो ये तो बचे 9 मिनट, इसको मैं लिखूंगा 09। और 30 डिग्री में से 23 डिग्री घटाए तो ये आपके बचे 7 डिग्री। तो यानी राजस्थान का अक्षांश विस्तार जो है वो 7 डिग्री 9 मिनट है, इतने उत्तरी अक्षांशों के बीच में फैला हुआ है। ठीक है, अब अगर देशांतर की बात करें तो यहां पर जैसलमेर में लास्ट जो पॉइंट है वो है कटरा गांव, यह अभी बताया मैंने आपको। और यहां से एक देशांतर रेखा गुजरती है और इस देशांतर रेखा की जो मेजरमेंट है वो है 69 डिग्री 30 मिनट से, और यहां से एक और देशांतर रेखा गुजरती है, मैं एक बार इसको रब कर देता हूं, केवल ये ध्यान रखना 7 डिग्री 9 मिनट, जो किसका डिफरेंस है 30 डिग्री 12 मिनट और 23 डिग्री 3 मिनट, इन दोनों का डिफरेंस है। तो मैं इस सारे को तो रब कर देता हूं, हटा देता हूं और केवल ये रहने देता हूं 7 डिग्री 9 मिनट, यहां लिख लेता हूं इसको 7 डिग्री 9 मिनट, 9 मिनट को 09 कर लेता हूं, 09 मिनट। ठीक है, तो अब दूसरी जो देशांतर रेखा है वो धौलपुर में यहां लास्ट पॉइंट को टच करते हुए जाती है। ये है राजस्थान का अंतिम पूर्वी हिस्सा और ये है एक गांव जो धौलपुर में आता है, सिलाना गांव। ठीक है साहब, यहां से टच करती हुई जाती है और ये जो लाइन हो गई, एक मिनट, ये जो लाइन हो गई वो हो गई आपके यहां से, इसको बोलते हैं 78 डिग्री और 17 मिनट। तो ये राजस्थान का अक्षांश और देशांतरी विस्तार हो गया। अक्षांश विस्तार हो गया 23 डिग्री 3 मिनट उत्तरी अर्धांश से। तो अब आपको ये समझ में आ रहा होगा, 23 डिग्री 3 मिनट उत्तरी अर्धांश से 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अर्धांश। और इसी तरीके से जो देशांतरी विस्तार है वो है 69 डिग्री 30 मिनट से 78 डिग्री 17 मिनट पूर्वी देशांतर। यहां पर एक चीज और समझ लेना कि ये 7 डिग्री और 9 मिनट तो मैंने आपको बताया किसका अंतर, इस 23 डिग्री 3 मिनट से 30 डिग्री 12 मिनट का। इसी तरीके से कई बार देशांतर के ये दो अलग अलग माप देने की बजाय, ये वाले माप देने की बजाय इनका डिफरेंस भी दे देता है, तो ये भी आप एक बार समझ लेना। क्या देशांतरी विस्तार था राजस्थान का, इधर ये वाली लाइन कौन सी थी, 69 डिग्री 30 मिनट से, और ये दूसरी वाली लाइन जो थी, एक ये लाइन और एक ये दूसरी वाली लाइन, ये कितने डिग्री थी, 78 डिग्री और 17 मिनट। अब इन दोनों का अगर हम डिफरेंस देखें तो समझना एक बार कि 78 डिग्री 17 मिनट में से अगर मैं 69 डिग्री 30 मिनट माइनस कर दूं तो देखो यहां नीचे 30 बड़ा है और 17 छोटा है, 17 में से 30 नहीं घटेगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इस 78 से एक डिग्री उधार लेनी पड़ेगी। अब 78 से जब एक डिग्री हम उधार लेंगे तो 78 की बजाय रह जाएगा ये 77, एक डिग्री इसने दे दी, किसको दे दी, अब वो एक डिग्री यहां पर आएगी। ध्यान देना यहां पर पहले से है 17 मिनट, थोड़ा सा समझना इस चीज को, एक डिग्री के अंदर टोटल 60 मिनट्स होते हैं, समय वाले मिनट्स नहीं। थोड़ा सा स्पष्ट ध्यान देना इस चीज को, समय वाले मिनट्स नहीं। एक तो क्या होता है कि जब आप एक डिग्री देशांतर पर मूव करते हैं, जैसे ध्यान देना, एक तो ये वाली लाइन है, मान लो ये लाइन, मान लो ये वन डिग्री पूर्वी देशांतर है और ये दूसरी वाली लाइन ये है टू डिग्री पूर्वी देशांतर। तो जब भी आप एक देशांतर से आगे की ओर सरकते हैं तो चार मिनट, घड़ी वाला जो चार मिनट होता है ना, वो चार मिनट आप आगे या पीछे जाते हैं। जैसे समझना कि मान लो मैं पहले वाली लाइन पे खड़ा हूं और यहां पर दोपहर के बारह बज रहे हैं, तो इस दूसरी वाली लाइन पर जो टाइम हो रहा होगा वो दोपहर में बारह बजकर चार मिनट हो रहे होंगे। जब मैं ईस्ट की तरफ बढ़ता हूं इस साइड में तो हमेशा टाइम जुड़ता है, और जब वेस्ट की तरफ बढ़ता हूं पश्चिम में तो हमेशा टाइम घटता है। जैसे थोड़ा सा और मैं क्लियर कर दूं क्योंकि कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कोई भी आपके दिमाग में। मान लीजिए यहां पर कोई एक लाइन है और यह लाइन है टेन डिग्री ईस्ट में, दस डिग्री पूर्वी देशांतर, और यहां से मैं जा रहा हूं इस लाइन पे, यह है बीस डिग्री पूर्वी देशांतर। तो यहां पर अगर मान लो दस डिग्री पर सुबह के छह बज रहे हैं तो यहां क्या टाइम हो रहा होगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मैंने क्या बताया कि एक डिग्री देशांतर का मतलब होता है घड़ी वाला चार मिनट। तो यहां पर अगर आप इस साइड में जाएंगे ईस्ट में तो आपको प्लस करना है, और इस साइड में जाएंगे वेस्ट में तो आपको माइनस करना है। अब यहां पर हम इस साइड में जा रहे हैं, कितने डिग्री चलना है हमको, दस डिग्री से बीस डिग्री पे जाना है, तो कितना डिफरेंस है दस डिग्री का। तो इसका मतलब आप दस डिग्री जो है वो ईस्ट में जा रहे हैं। अब एक डिग्री का मतलब क्या होता है, घड़ी वाला चार मिनट। तो इस दस डिग्री का मतलब क्या हो जाएगा, घड़ी वाला चालीस मिनट। तो इधर चालीस मिनट आप आगे आएंगे तो यहां अगर छह बज रहे हैं तो यहां क्या टाइम हो रहा होगा, छह बजकर चालीस मिनट। तो एक डिग्री देशांतर का मतलब हो गया घड़ी वाला चार मिनट। लेकिन हम अगर एक डिग्री में छोटी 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 और लाइंस देखें, अब मैं दूसरी बात कर रहा हूं, समझना, मैं अब दूसरे मिनट की बात कर रहा हूं कि होता क्या है, मान लो ये एक डिग्री है, ये वन डिग्री वाली लाइन है और ये है टू डिग्री वाली लाइन। तो इनके बीच में क्या होता है, इनके बीच में ये छोटी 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 इस तरीके से यूं, ये टोटल साठ लाइंस होती हैं, सिक्सटी लाइंस, और हर लाइन को कहा जाता है मिनट। तो ये वाला मिनट अलग है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो एक डिग्री देशांतर के बीच में टोटल छोटी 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 सिक्सटी लाइंस होती हैं और उसी को कहा जाता है मिनट। तो इसका अर्थ यह हुआ कि एक डिग्री देशांतर के अंदर साठ मिनट हो गए। तो या तो आप लिख दो वन डिग्री या आप लिख दो सिक्सटी मिनट, मिनट का साइन ऐसे होता है, दोनों एक ही बात है। क्लियर है यहां तक? ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, घड़ी वाला चार मिनट अलग है और ये जो एक डिग्री के अंदर सिक्सटी मिनट है, इसका अर्थ यह है कि एक डिग्री देशांतर के बीच में छोटी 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 सिक्सटी लाइंस हैं। अब मैं वापस अपने पॉइंट पर आ जाता हूं।
पॉइंट ये था हमारा, हम्म ये वाला, कि यहां पर हम राजस्थान का जो देशांतर विस्तार है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से और अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट, ये वाला यहां से उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट, तो हम इसका डिफरेंस सीधे कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि कई बार बोर्ड हमसे डिफरेंस भी पूछ लेता है। तो जब हम इसको घटा रहे थे तो यहां पर हमको अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट में से उनहत्तर डिग्री तीस मिनट घटाना है, लेकिन हम ये जानते हैं कि सत्रह में से ये तीस नहीं घटेगा, इसीलिए हमने अठारह डिग्री से एक डिग्री उधार ले ली। वही जैसे हम बचपन में घटाते थे, तो एक डिग्री उधार ले गई तो इसके पास रह गई सतहत्तर डिग्री और इसने एक डिग्री यहां इस सत्रह को दे दी। अब ये सत्रह किसमें है, मिनट में। ये साइन किसका होता है, ये जो मैं बना रहा हूं साइन, ये देखो, ये साइन होता है मिनट का। तो जब एक डिग्री इसको इधर दे दी तो हम सीधे यूं नहीं जोड़ेंगे, एक डिग्री को सत्रह में नहीं जोड़ेंगे, क्योंकि एक तो डिग्री में है और सत्रह किसमें है, मिनट में। तो इस एक डिग्री को हम मिनट में चेंज करेंगे। अब मैंने आपको बताया एक डिग्री देशांतर में छोटी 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 साठ लाइंस होती हैं, इसीलिए एक डिग्री देशांतर का मतलब क्या हो गया, साठ मिनट, सिक्सटी मिनट, ठीक है। तो सिक्सटी मिनट यहां पर आ गई, सत्रह मिनट पहले से थी, दोनों को हमने जोड़ा तो सेवेंटी सेवन मिनट्स हो गई, ठीक है साहब। अब मैं इसको लिख देता हूं सेवेंटी सेवन मिनट्स। अब हम घटा सकते हैं, देखो घटाएंगे तो ये बचेगा आपका फोर्टी सेवन मिनट, और यहां जब आप इसको घटाएंगे तो ये आएगा आठ डिग्री। इसका मतलब राजस्थान का देशांतरीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट देशांतर के बीच में है। तो या तो यूं बोल लो राजस्थान का देशांतरीय विस्तार उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। अब यह समझ में आ रहा होगा मैं पूर्वी की बात क्यों कर रहा हूं। और या आप यूं बोल दो इन दोनों का डिफरेंस जो कि पूछ लेती है आरपीएससी, आठ डिग्री और सैंतालीस मिनट। इसका मतलब यह है कि अगर आप टाइम को लेकर यहां मेजरमेंट करें तो राजस्थान के, थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता देता हूं, ध्यान देना। मैंने आपसे यह कहा कि जब कभी भी आप एक डिग्री देशांतर से आगे या पीछे जाते हैं तो जो घड़ी वाला समय है उसमें चार मिनट आगे या पीछे जाएंगे। कैसे? यहां पर, यहां आ जाइए आप इस मैप पे, विषय आया है तो इसको क्लियर ही कर दूं मैं अच्छे से। सेंटर से बीचों बीच से मैंने एक लाइन खींची, इसको मैंने कहा जीरो डिग्री देशांतर। इधर वाला जो भाग हो गया वो हो गया ईस्टर्न पार्ट, पूर्वी भाग, और इधर वाला जो भाग हो गया वो हो गया वेस्टर्न पार्ट, अर्थात पश्चिमी भाग। आप बताओ सूरज किधर उगता है? सूरज इधर उगता है, इस वाले हिस्से में, पहले इधर ही उगता है ना पूर्व में।
और उसके बाद फिर कहां जाता है, उसके बाद जाता है फिर पश्चिम में, वेस्टर्न पार्ट में। तो सूरज पहले पूर्वी हिस्से में उगा, तो इसका मतलब यह हुआ कि पूर्व का जो हिस्सा है वहां पर समय आगे होता है। तो ये वाला जो हिस्सा है, ये पूर्व वाला पार्ट, ये हमेशा समय में आगे होता है, इसलिए प्लस, और ये वाला जो हिस्सा होता है ये समय में हमेशा पीछे होता है, इसलिए माइनस। ठीक है साहब, कोई दिक्कत नहीं है। तो कहने का मतलब जब भी आप जीरो डिग्री देशांतर से इधर जाएंगे तो समय बढ़ेगा, प्लस करना है। इस साइड में जब आप जाएंगे इस साइड में तो आपको प्लस करना है, और जब आप इस साइड में जाएंगे तो आपको माइनस करना है। यानी कि जब इधर पश्चिम में आप जाएंगे तो आपको क्या करना है, माइनस, और जब इधर पूर्व में जाएंगे तो आपको क्या करना है, प्लस। क्लियर है यहां तक? ठीक है साहब। अब जैसे मान लो कि अमिताभ बच्चन है, ठीक है, और अमिताभ बच्चन यहां पर कहीं इस डिग्री पे खड़े हुए हैं, यहां इस डिग्री को हम बोल देते हैं 20 डिग्री पूर्व की तरफ है तो पूर्वी और देशांतर, भाई 20 डिग्री है इस साइड में है और पूर्व की तरफ है तो पूर्वी देशांतर। यहां मान लो दोपहर के 12 बज रहे हैं और यहां एक और डिग्री है, ये दूसरी, और ये डिग्री है आपके मान लो 80 डिग्री पूर्वी देशांतर, मान रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं, एग्जैक्ट मैं लाइन नहीं खींच रहा हूं। तो क्या हम पता कर सकते हैं कि इस 80 डिग्री पूर्वी देशांतर पर क्या टाइम हो रहा होगा? सीधी सी बात है, पहले तो आप ये देखिए कि 20 डिग्री पर अमिताभ बच्चन खड़े थे और 80 डिग्री पर हमको टाइम पता करना है। तो पहले तो देखो 20 डिग्री से और 80 डिग्री के बीच में कितना डिफरेंस हुआ, 60 डिग्री का, ठीक है। अब 60 डिग्री का डिफरेंस हुआ तो हम जानते हैं एक डिग्री जब भी हम चलते हैं एक डिग्री देशांतर पर, इधर चलें या इधर चलें, तो एक डिग्री का मतलब होता है घड़ी वाला 4 मिनट। अब यहां पर 60 डिग्री का मतलब क्या हो जाएगा, मैं 60 को ये लो, 60 को 4 से मल्टीप्लाई कर लूं तो 240 मिनट। अब 240 मिनट का मतलब क्या 4 घंटे हो गए? बिल्कुल, क्योंकि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट। तो 60 60 60 और 60, तो 240 मिनट का मतलब क्या हो गया, 4 घंटे। तो इसका मतलब ये आया 4 और 4 घंटे। अब आप पता है इधर अगर बढ़ेंगे तो प्लस करना है, इधर जाएंगे तो माइनस करना है। आप किधर बढ़ रहे हैं, इस साइड में बढ़ रहे हैं, इस साइड में इधर, तो आप प्लस करेंगे, 4 घंटे प्लस करेंगे। किस में प्लस करेंगे, यहां पर जो टाइम हो रखा था, यहां क्या टाइम हो रखा है, 12, तो 12 में जब आप 4 ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 4 बज जाएंगे। तो इसका मतलब इस डिग्री पर 80 डिग्री देशांतर पर 4 बजे का समय हो रखा है। क्लियर है? इसी तरीके से मान लो अगर आपको इस साइड में जाना होता तो आप क्या कर देते, माइनस कर देते। जैसे मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं और स्पष्ट कर देता हूं अच्छे से।
क्योंकि मैं अभी आपको एक बात समझाने वाला हूं कि राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में कितने मिनट का अंतर आता है, और उसके बाद फिर मैं वापस थार के डेजर्ट पे आ जाऊंगा, ये कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से क्लियर करने के बाद। तो यहां मान लो कि अभी आप यहां इस कोई लाइन पर खड़े हुए हैं और इस लाइन को हमने नाम दे दिया मान लो 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर। ये समझ में आ रहा है ना पश्चिमी देशांतर क्यों? क्योंकि हम जीरो डिग्री के इस साइड में हैं, इसलिए इसको बोलेंगे 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर। और यहां पर मान लो ये एक दूसरी लाइन है, ये है 20 डिग्री पूर्वी देशांतर। ठीक है साहब। अब मान लीजिए हमको यहां टाइम दिया हुआ है इस वाली रेखा पर, इस वाली रेखा पर, यानी 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर, और हमको कहा गया है कि यहां पर सुबह के 5 बजे हैं, ये लो। तो क्या आप बता सकते हो यहां इस वाली लाइन पर क्या टाइम हो रहा होगा? बिल्कुल, देखो पहले तो आप इन दोनों डिग्रीज के बीच का अंतर देखो। एक तो लाइन है जीरो डिग्री से 20 कदम पीछे, एक है जीरो डिग्री से 20 कदम आगे, तो दोनों का डिफरेंस कितना हो गया? 40 कदम। समझना, यूं मानना कि आप यहां इस लाइन पर खड़े हो और यहां इस लाइन से 20 कदम पीछे हो और आपको चल के यहां तक जाना है, तो पहले तो आप यहां तक आओगे 20 कदम चल के, फिर आप यहां तक जाओगे 20 कदम और चल के, तो टोटल कितने कदम हो गए? 40 कदम। तो इसका मतलब 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर और 20 डिग्री पूर्वी देशांतर में टोटल 40 डिग्री का अंतर आ गया। इसको यूं मत कर देना कि साहब 20 डिग्री और 20 डिग्री का अंतर तो जीरो आ गया, 20 डिग्री 20 डिग्री घटा दिया तो दोनों का अंतर जीरो आ गया। ये गलत है, क्योंकि आप कहां पर खड़े हैं, किस जगह खड़े हैं, वो आपको नोटिस करना है। यहां तक आई बात समझ में? तो डिग्रीज टोटल हो गई 40 डिग्री। अब इस 40 डिग्री के हिसाब से हमको कैलकुलेट करना है। एक डिग्री का मतलब क्या होता है? घड़ी वाला 4 मिनट। तो 40 डिग्री का मतलब क्या हो गया? मैं 4 को 40 से मल्टीप्लाई कर देता हूं। अब मैं अगर 40 को 4 से मल्टीप्लाई करूंगा तो यह आया आपका 160 मिनट। 160 मिनट को क्या मैं ये बोल सकता हूं 2 घंटे 40 मिनट? बिल्कुल बोल सकता हूं मैं, 2 और एंड 40 मिनट। अब सिंपल सी बात है कि इन बाकी लाइनों को तो देखो मैं हटाता हूं ताकि अच्छे से समझ में आए। यहां तक तो आ गया ये 2 घंटे और 40 मिनट। अब आपको इधर बढ़ना होता है तो क्या करते हो आप? प्लस। और जब आपको इधर बढ़ना होता है तो क्या करते हो आप? माइनस। अब आपको प्लस करना है या माइनस करना है बहुत आसानी से आप बता सकते हैं। आपको इधर बढ़ना है इस साइड में तो आप करेंगे 2 घंटे 40 मिनट प्लस कर देंगे। किस में प्लस कर देंगे? ये जो टाइम हो रहा था यहां पर 5 बजे का, तो जब 5 बजे में 2 घंटे 40 मिनट प्लस करेंगे तो यहां इस जगह जो टाइम आ जाएगा वो आ जाएगा सात बजकर चालीस मिनट। यहां तक ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। लेकिन मान लो अगर यहीं पर आपसे यह कहा जाता कि ये जो टाइम है, ये जो टाइम है 5 बजे का, यूं कहा जाता कि ये वही लाइनें हैं सब सारी, ये वही 20 डिग्री पूर्वी देशांतर, ये वही 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर। आपसे कहा जाता है यहां टाइम हो रहा है 5 बजे का, तो क्या यहां बता सकते हो कि 20 डिग्री पश्चिमी देशांतर पर क्या टाइम हो रहा होगा? तो सारी देखो डिग्रीज वही है, वही 40 डिग्री का अंतर हो गया। बस इस बार क्या है, 5 बजे का टाइम आपको यहां दिया है पूर्वी देशांतर पर, ये आपको पश्चिमी देशांतर का टाइम पता करना है। तो इस बार आप क्या कर देते, पश्चिम की तरफ बढ़ रहे हो तो आप माइनस कर देते, और कितना माइनस कर देते वही बार बार कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। 2 घंटे और 40 मिनट अभी आपने निकाला ही था। टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं आ जाता हूं उस विषय पर कि राजस्थान का जो पूर्वी जो हिस्सा है, पूर्वी देशांतर और पश्चिमी देशांतर, तो सूर्योदय में कितने मिनट का अंतर आता है। इस सारी लाइन को तो मैं हटा देता हूं, ये लो, ये सारा सब मैंने हटा दिया, ठीक है। तो बात यह है कि राजस्थान के पूर्वी हिस्से में और पश्चिमी हिस्से में सूर्योदय में कितने मिनट का अंतर आता है। भाई ये बात तो क्लियर है, ये हम जानते हैं कि राजस्थान का जो ये देशांतर है, ये पूर्वी देशांतर, ये कितने डिग्री मैंने बताया था आपको, 78 डिग्री और 17 मिनट। और ये वाला जो पश्चिमी देशांतर है ये मैंने आपको बताया था यहां पर 69 डिग्री और 30 मिनट, ठीक है। अब यहां इन दोनों का डिफरेंस भी मैंने आपको बताया था, 78 डिग्री 17 मिनट में से 69 डिग्री 30 मिनट अभी आपने माइनस किया था और ये मैंने आपको बता दिया था, ये था 8 डिग्री और 47 मिनट, ठीक है। 8 डिग्री और 47 मिनट का अर्थ क्या हुआ कि यहां से यहां का जो डिफरेंस है, तो 8 तो डिग्रीज हो गई, इसका मतलब 8 तो देशांतर हो गए, 69 डिग्री, फिर 70 डिग्री, फिर 71 डिग्री, फिर 72 डिग्री, 73 डिग्री, 74 डिग्री, इसी तरीके से होते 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 यहां तक टोटल ये 78 डिग्री आ गई। इसका मतलब तो ये हो गया कि 8 तो बड़ी लाइन हो गई डिग्री वाली और 47 जो है वो छोटी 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 लाइनें हो गई, ठीक है। यहां जब हम कैलकुलेट करें, देखो इधर से इधर आप जब पढ़ रहे हो तो ये कौन सा हो गया, पूर्व की तरफ बढ़ना, ईस्ट की तरफ बढ़ना, ठीक है। एक डिग्री का मतलब, एक डिग्री देशांतर का मतलब क्या था, 4 मिनट। तो यहां इस वाले 8 डिग्री का मतलब तो क्या आ जाएगा, 4 इंटू आठ बराबर 32 मिनट। तो इसका मतलब 32 मिनट तो ये हो गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस 47 मिनट का अर्थ भी हमको पता करना है कि इस 47 मिनट का अर्थ क्या होता है। अब इसको बहुत ध्यान से समझना। ये तो 47 मिनट कौन सा है, दो देशांतर के बीच में जो छोटी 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 लाइंस होती हैं, ये वो वाला मिनट है। और हमको क्या कैलकुलेट करना है कि इस 47 छोटी लाइनों का मतलब घड़ी वाले कितने मिनट हो गए, ये हमको पता करना है। ध्यान देना, हम जानते हैं कि छोटी 60 लाइनों का मतलब होता है 4 मिनट। कैसे समझना, एक डिग्री देशांतर का मतलब चार मिनट हुआ। एक डिग्री को हम यूं भी लिख सकते हैं छोटी छोटी साठ लाइनें, या जिसको हम बोलते हैं सिक्सटी मिनट। अब मैं बार बार मिनट बोलने की बजाय छोटी लाइनें बोलूंगा क्योंकि दोनों मिनट में है तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो मैं इसको सिंपल ये बोलूंगा छोटी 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 साठ लाइनों का मतलब क्या हो गया, चार मिनट। तो एक लाइन का मतलब क्या हो गया, चार बटे में साठ। एक का मान ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, इस साठ को उठाकर नीचे भेज देंगे। और हमको कितनी लाइनों का मतलब पता करना है, इन सैंतालीस लाइनों का। तो किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, इस सैंतालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो चार एकम चार, इसका भाग गया पंद्रह बार, पंद्रह का इसमें जब भाग गया सैंतालीस में तो पंद्रह तीन पैंतालीस और दो बटे में पंद्रह, यानी कि ये तीन मिनट और आ गए। आपने शुरू में बत्तीस मिनट तो निकाले थे, ये तीन मिनट और आ गए और दो बटे पंद्रह मिनट और आ गए। तो मैं ये तीन तो इसमें यहां जोड़ देता हूं। देखो बत्तीस प्लस तीन कितने मिनट हो गए, पैंतीस मिनट। अब इस दो बटे पंद्रह मिनट का मतलब क्या है, इसको मैं सेकंड में बदल लेता हूं। तो मिनट को सेकंड में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, दो बटे पंद्रह सेकंड में बदलते हैं। एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ। तो इस मिनट को सेकंड में बदलने के लिए मैं साठ से मल्टीप्लाई करूंगा और यह आया चार दूनी आठ सेकंड। तो इसका मतलब राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में सूर्योदय में पैंतीस मिनट और आठ सेकंड का अंतर आता है। अब इस सारी लाइन को तो मैं हटा देता हूं और इसका मतलब क्या है अब आपको ये समझा देता हूं। ये तो निकल के आ ही गया पैंतीस मिनट और आठ सेकंड, ठीक है। इसका अर्थ यह हुआ कि जब राजस्थान के अंतिम पूर्वी बिंदु पे यहां इस जगह जब सूरज उगेगा, मान लो सुबह अगर छह बजे यहां सूरज उग रहा है, ये कौन सी जगह है, धौलपुर का गांव है सिलाना गांव, सिलाना गांव जो राजस्थान का अंतिम पूर्वी बिंदु है। तो यहां राजस्थान के अंतिम पश्चिमी बिंदु पर जो जैसलमेर का गांव है कटरा गांव, यहां पर सूरज कब उगेगा, यहां सूरज उगेगा छह बजकर पैंतीस मिनट और आठ सेकंड पर, क्योंकि राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में सूर्योदय में कितने मिनट का अंतर आता है, पैंतीस मिनट और आठ सेकंड का। यह टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ तो फिर से इसको बैक में जाना और फिर से प्ले करके देख लेना, समझ में आ जाएगा। अब वापस मैं उसी पॉइंट पे आ जाता हूं, हमारा जो thar desert चल रहा था वो बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि थार के डेजर्ट का जो विस्तार है, अब बोलता हूं इस बात को अब अच्छे से समझ में आ गया होगा कि थार के डेजर्ट का राजस्थान में विस्तार यहां से यानी उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से और यहां तक अर्थात छिहत्तर डिग्री पैंतालीस मिनट पूर्वी देशांतर, और यहां से अर्थात 25 डिग्री उत्तरी अर्धांश से और यहां तक अर्थात 30 डिग्री और 12 मिनट उत्तरी अर्धांश तक। बहुत अच्छे से ये बात क्लियर हो गई होगी। ठीक है साहब, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम ये बात कर लेते हैं कि राजस्थान के कितने ऐसे जिले हैं जिसमें ये थार का जो डेजर्ट है वो विस्तारित है। तो ध्यान देना, राजस्थान के ऐसे टोटल 12 जिले हैं। थोड़ा सा समझना इस बात को कि ये तो है यहां पर अरावली श्रृंखला जिसका विस्तार कुछ इस तरीके से है राजस्थान में, अरावली पर्वतमाला जिसको हम बोलते हैं। और इस अरावली पर्वतमाला के पीछे वाला ये जो भाग है ये पूरा मरुस्थली भाग है, एक रफली तरीके से मैं बना रहा हूं। तो राजस्थान के 12 ऐसे जिले हैं जो थार के डेजर्ट में पड़ते हैं। हालांकि काजरी के एक साइंटिस्ट हैं डॉक्टर कृष्णन, उनके द्वारा थार का ये जो डेजर्ट है ये 12 के अतिरिक्त तो कुछ और जिलों में भी विस्तारित हो चुका है, और वो कौन से जिले हैं मैं उसकी बात भी अभी आपके साथ में करूंगा। लेकिन अभी तक आरपीएससी जो 12 जिले मानती है वो मैं आपको टेक्निक के माध्यम से याद करा देता हूं। तो कौन से जिले हैं इसके लिए ये ट्रिक आप ध्यान रखना, ये समझ लेना। देखो कि ये है एक हमारा दोस्त जिसका नाम है गजसी, गज सिंह है दरअसल इसका नाम, क्या नाम है? गज सिंह, और शॉर्ट में हम इसको बोलते हैं गजसी। ये लो, इस गजसी की ये दुकान है, एक शॉप है, ये शॉप पर बैठता है, सामान बेचता है। तो ये तो ईमानदारी से काम करता है, लेकिन गजसी का जो बाप है, जिस दिन वो बैठा रह गया दुकान पे उस दिन आप सामान मत खरीदना, क्योंकि वो ग्राहकों को चूना लगा देते हैं। इसके पिताजी, इसके पिताजी ईमानदारी से अपना काम नहीं करते। तो यही बात आपको ध्यान रखनी है कि हमारे गजसी का बाप चूना लगाता है। अब इस ट्रिक में राजस्थान के वो पूरे बारह जिले हो गए जो थार के डेजर्ट में पड़ते हैं, अर्थात मरुस्थलीय क्षेत्र में पड़ते हैं। कौन कौन से हो गए? हमारे का अर्थ हो गया हनुमानगढ़, गय का अर्थ हो गया गंगानगर। जय के देखो चार अर्थ हैं, जय के चार अर्थ हैं। कौन कौन से चार अर्थ हैं? जैसलमेर, जोधपुर, जालोर और झुंझुनू। ये चारों जय से शुरू होते हैं। इंग्लिश में अगर हम देखें तो जैसे स्टार्ट होते हैं ना, जैसे जैसलमेर, जैसे जोधपुर, जैसे जालोर और जैसे झुंझुनू। जैसे जयपुर मत करना, क्योंकि जयपुर अभी तक आरपीएससी थार के डेजर्ट में नहीं मानती, लेकिन डॉक्टर कृष्णन ने तो कहा है, मैं अभी बात करूंगा, अभी इस ट्रिक को समझ लो एक बार। तो जय का अर्थ ये चार हो गए, ठीक है साहब। अब इसमें यह मत देखना कि साहब ये झुंझुनू है तो ये जय अलग है ये जय अलग है, तो मैं जय इंग्लिश वाले जय को लेके समझ लेना, जैसलमेर, जोधपुर, झुंझुनू और जालोर, ये जय के चार अर्थ हो गए। सी का अर्थ हो गया सीकर, सी से एक जीरा सिरोही भी आता है, और सिरोही मत करना क्योंकि सिरोही जो है वो पूरा पहाड़ों का क्षेत्र है, तो सी से सीकर ही है, ठीक है। इसके अलावा का का कोई अर्थ नहीं है, का अर्थात काई को नहीं।
फिर बा का अर्थ हो गए दो, एक तो हो गया बै, बा में बै है तो बै के दो अर्थ हो गए, एक तो हो गया बाड़मेर और एक हो गया बीकानेर, ये हो गया बाड़मेर और एक हो गया बीकानेर। फिर पै, पै का अर्थ हो गया पाली, ये लो पाली। और चूना, तो चूना का अर्थ हो गया चू से चूरू और ना से नागौर, ये मैं नीचे कर लेता हूं, चूरू और नागौर। तो ये राजस्थान के वो बारह जिले हैं जो पश्चिमी मरुस्थली क्षेत्र में आते हैं। लेकिन काजरी के एक साइंटिस्ट, ये हो गया काजरी, ये Kajri, central arid zone research institute, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, इसके एक इंजीनियर जिनका नाम डॉक्टर कृष्णन, अभी मैं बात करूंगा इस काजरी की भी, डॉक्टर कृष्णन। और डॉक्टर कृष्णन ने यह कहा है कि साहब अभी थार का जो डेजर्ट है उसका काफी विस्तार हो रहा है और टेम्परेचर जो है वो टेम्परेचर भी शिफ्ट हो रहा है, और पिछले 20 वर्षों में राजस्थान का जो औसत टेम्परेचर है, तापमान है, वो 2 डिग्री इंक्रीज कर गया, 2 डिग्री बढ़ गया। और कुछ ऐसे जिले हैं इन 12 जिलों के अतिरिक्त जहां पर भी मरुस्थल का विस्तार हो चुका है। और ये जिले उन्होंने कौन से बताए हैं तो ध्यान देना, ये जिले उनके द्वारा बताए गए हैं। एक तो है जयपुर, डॉक्टर कृष्णन के अनुसार जो काजरी के हैं उन्होंने बताया एक जयपुर, एक है अलवर, एक है आपका अजमेर, अजमेर के अलावा आपका सिरोही, और सिरोही के अलावा आपका है राजसमंद। तो डॉक्टर कृष्णन ने यह कहा कि इन 12 जिलों के अतिरिक्त भी कुछ 5 जिले ये हैं जिनमें थार के डेजर्ट का विस्तार हुआ है। वो एक तो है जयपुर, एक है अलवर, एक है अजमेर, एक है सिरोही, एक है राजसमंद। ठीक है साहब। अब बात यह कि ये काजरी क्या है, तो देखो काजरी जो है <clears throat> इनको तो मैं हटा देता हूं। काजरी, काजरी जो कि राजस्थान के जोधपुर में इसका मुख्यालय है, इसको बोलते हैं central arid zone research institute. तो इसके नाम से ही क्लियर है कि ये एक अनुसंधान संस्थान है जिसका कार्य है ऐसे अनुसंधान करना, ऐसी वनस्पति की खोज करना, ऐसी वनस्पति विकसित करना जिससे मरुस्थल के विस्तार को रोका जा सके। कुल मिलाकर डेजर्ट के प्रभाव को कम करने के लिए इस प्रकार के संस्थान को खोला गया है। इसका मोटो ध्यान रखना, इसका उद्देश्य था to enhance the resilience of land, अर्थात भूमि की सामर्थ्य को बढ़ाना, ये इसका मोटो। जैसे मैंने ये कुछ पॉइंट लिखे हैं, इनके आधार पर हम इस काजरी की बात करेंगे संपूर्ण। उद्देश्य या इसका जो मोटो था, मोटो वो था to enhance the resilience of land, अर्थात भूमि की सामर्थ्य को बढ़ाना। ठीक है साहब। इसकी स्थापना कब हुई थी, तो देखो ये इसका लोगो देख लो साहब, इसकी स्थापना हुई थी 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक है। मुख्यालय, तो मुख्यालय इसका है जोधपुर में, राजस्थान के जोधपुर में, जोधपुर।
क्षेत्रीय कार्यालय तो एक मुख्यालय के अतिरिक्त इसके पांच क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं और पांच में से तीन तो राजस्थान में है और दो राजस्थान से बाहर हैं। राजस्थान में कौन कौन से मैं लिखता हूं, जैसे जैसलमेर, क्षेत्रीय कार्यालय की बात कर रहा हूं, जैसलमेर, जैसलमेर, बीकानेर, बीकानेर के अलावा पाली, ये तीन तो हैं राजस्थान में, जैसलमेर, बीकानेर और पाली, और इन तीन के अतिरिक्त दो राजस्थान से बाहर हैं। एक तो है भुज में जो गुजरात में आता है, और एक है लेह में जो लेह लद्दाख में आता है, जिसको गवर्नमेंट के द्वारा, सॉरी संसद के द्वारा सेंट्रल टेरिटरी बना दिया गया है। तो दो हैं, एक तो है भुज में जो गुजरात में आता है, मैं ब्रैकेट में लिखता हूं जी अर्थात गुजरात, और एक आता है लेह में जो लेह लद्दाख है, और ये सेंट्रल टेरिटरी। तो क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है इसके क्षेत्रीय कार्यालय कितने हैं, इसमें से कितने राजस्थान में हैं, कितने राजस्थान से बाहर हैं, जो राजस्थान से बाहर हैं वो कहां कहां पर हैं, काजरी की स्थापना कब हुई थी, काजरी का पूरा नाम क्या है, काजरी की स्थापना का उद्देश्य क्या था, ये सारे पूछ लिए जाते हैं। अब इसके निदेशक की मैं बात कर रहा हूं तो ध्यान रखना, आज ये मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं और लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं इक्कीस मार्च दो हज़ार बीस, और अभी मैंने काजरी की जो वेबसाइट खोल के देखी थी तो उसके अनुसार अभी एट प्रेजेंट काजरी के जो निदेशक हैं वो हैं ओपी यादव। ठीक है साहब, इसलिए हो सकता है कभी दो चार पांच साल बाद आप इस वीडियो को देखें या कुछ महीने बाद भी देखें तो हो सकता है इसके निदेशक चेंज हो गए हों, तो बाकी जानकारियां तो चेंज नहीं होंगी, लेकिन इसके निदेशक चेंज हो जाएं तो इसीलिए आप इसकी वेबसाइट पर जाकर अपडेट कर लेना, क्योंकि अभी एट प्रेजेंट तो ओपी यादव है, बाद में निदेशक तो चेंज होते रहते हैं। ये तो हो गई काजरी की बात, ठीक है। अब काजरी के साथ साथ हम एक और संस्थान की बात कर लेते हैं और वो है आफरी। ये शायद ये इमेज पूरी क्लियर नहीं दिख रही होगी, मैं लिख देता हूं ए एफ आर आई, आफरी अर्थात arid forest research institute, arid forest research institute, ये भी राजस्थान के जोधपुर में इसका मुख्यालय है, ये अलग संस्थान है, ध्यान रखना। ये आई सी एफ आर ई इस संस्थान के अंतर्गत काम करता है। ये संस्थान क्या है? Indian council of forestry research and education, जिसको हम आई सी एफ आर ई बोलते हैं। तो इस संस्थान के अधीन ये काम करता है। ये जो संस्थान है ये केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के अधीन आता है और केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के अधीन आने वाले इस संस्थान आई सी एफ आर ई के अंतर्गत और भी बहुत सारे संस्थान आते हैं और उन्हीं संस्थानों में से एक है आफरी, जिसका मुख्यालय राजस्थान के जोधपुर में है, जिसका पूरा नाम है एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट। और ध्यान रखना इसका कोई भी क्षेत्रीय मुख्यालय नहीं है, इसका एक ही मुख्यालय है और वो जोधपुर में है। क्लियर है यहां तक? इसकी स्थापना का जरूर आप ध्यान रखना, इसकी स्थापना हुई थी 1985 में, उन्नीस सौ पिचासी में इसकी स्थापना हुई थी। और यहां पर इसका ये मैंने लोगो लगाया तो यहां इसका मोटो आप देख सकते हो, वनस्पतये शांति। तो कुछ रटने की आवश्यकता नहीं है, सारी इमेजेस आपके समक्ष यहां पर चल रही हैं, ठीक है।
अब इसके बाद हमको बात करनी है कि थार का जो डेजर्ट है उसको हम कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं, कि बालू का स्तूप युक्त, बालू का स्तूप रहित, इसके अलावा गोडवार प्रदेश, नागौर उच्च भूमि क्षेत्र, शेखावाटी प्रदेश, गग्गर का मैदान और इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे विषय हैं अभी थार के डेजर्ट पर चर्चा करने को लेकर, उसकी हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.